नमस्कार उत्तराखन समाचार में आपका स्वागत है मैं प्रियम्शन कर जहा सबसे पहले मुख्या समाचार सिलक्यारा टेनल में फसे श्रमिको का पहली बार सामने आया वीडियो और तस्वीरिक पाइपलाइन के जरिये टेनल के भीतर पहुँचाया गया एंडोस्कोपी फ्लेक्सी कैबरा सिलक्यारा टेनल में फसे श्रमिको का जाना हाल राश्ट्रे आपड़ा प्रवंदर का धिवरण के सदस्य लक्टिनन जनरल सेद अता हस्नैन ने कहा सिलक्यारा टेनल में फसे श्रमिको को बाहर निकालने के लिए रस्क्यू जारी अब समचार विस्तार से उत्तरकाशी में निर्वाना धिन सिलक्यारा सुरंग के भी तरफंसे एक तालिश श्रमिको को सुरक्षित बाहर निकालने के लिए राहत और बचाव अभ्यान युद्धस्तर पर जारी है केंद्र और राजसरकार राहत और बचावकारियों की लगतार जानकारी ले रहे हैं सुरंग में फसे सभी श्रमिक सुरक्षित हैं रेस्क्यू टीम ने उन तक पहुंचाय गया एंडोस्कोपी फ्लक्सी कैमरे से सभी से बात चीत की इसका वीडियो और फोटो भी जारी किया गया है इस दोरान श्रमिको ने बाहर से कही जा रही बातों को सुना और उन पर प्रतिक्रिया भी दी आप को यहां से देख रहे हैं वहीं टेनल में फसे 41 श्रमिकों को बाहर निकालने के लिए रस्क्यू कारे जारी है दूसरे राज्यों से अत्या धुनिक मशीनों के पहुंचने का सिलसला भी लगातार जारी है दो मशीने मौके पर पहुंच चुकी है रस्क्यू कारे में जोटी विभन एजेंसियां सुरंग में फसे हुए मजदूरों को बाहर निकालने के लिए दिन रात काम में जोटी हुई है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी ने एक बाह फिर मुख्य मंत्री पुष्क सिंधामी को फोन का सिलक्यार उत्तरकाशी में निर्माना धीन सुरंग में फसे हुए श्रमिकों के राहत और बचावकारियों की जानकारे ली मुख्य मंत्री ने प्रधान मंत्री को 6 इंच व्यास की पाइपलाइन के सफलता पूरवक मलवे के आहपार किये जाने और उसके माध्यम से भोजन और अन्य आवर्शक सामान श्रमिकों तक पहुँचाने की जानकारे दी मोखे मंत्री ने श्रामिकों से एंडोस्कोपिक फ्लक्सी कैमरे की मदद से हुई बात्ची और उनकी कुशलता की जानकारी भी प्रधान मंत्री नरींद्रमोदी को दी प्रधान मंत्री ने कहा कि सभी श्रामिकों को सुरक्षित निकालना हमारे शिर्ष प्राथ मिटता है पाइप है वो अंदर पहुंच गई है और उससे अब भोजन और सभी प्रकार की जो खाद्य सामागरी है उनके लिए प्रहुंप आएगी निश्चित रूप से यह हम सब को परुद्शाहित करने वाली है और हम भगवान से प्रातना करते हैं कि जल्दी से जल्दी यह रेस्क कारी प्राप्त कर रहे हैं राजपाल कुर्मीत सिंग ने उतरकाशी टेनल रस्क्यू आपरेशन के दौरान कैमरे से टेनल में फसे मजदूरों की स्थिति का वीडियो सामने आने पर खुशी जताई है राजपाल ने कहा कि बहुत जल्द सभी मजदू टेनल से बाहर होंगे उन्होंने कहा कि पूरा देश शम्रों के साथ है केंद्र और राजपाल कार लगातार हर संभव प्रयास कर रही है रेस्क्यू कार दिन राथ चारी है तुमारे परिवार के 41 जो सदस्या हैं जो सिल्क 11 के अंदर में अभी अंदर में हैं उनके जो कल खोशिश की चेंज की पाइप डाल कर उसके बाद में उनका वीडियो भी देखा है उनके पास में समान भी गया है तो ऐसा लगता है कि और इसके अलावा पांच प्लैन हैं ज जो मदद है जो टेक्निकल के विल्टिया उनको भी लगाया जा रहा है और हम सब पूरा परिवार चिंतित है इस वक्त में हमारी सर्वो प्रियर जो प्राच में इकता है कि हम अपने परिवार के 40 को किस प्रकार उस टरनल से बाहार लेके आए वहीं के इंद्रिय राज्य मं हमारी सरकार नेहां होई हैैा टेसे को हम सब को अमीद है और प्रभो से प्रार्थना भी है इसकी पूरी सर्कार प्राथन वहीं है और माननीժर्दान जनरल सेयद अता हसनय निकाहा है कि तरकाशी की सिलक्यारा टेनल में फसे एक तालिष श्रमिकों को बहार निकालने के लिए रेस्क्यू लगातार चल रहा है फसे हुए श्रमिकों को बचाने के लिए NDRF, ITBP, SENA के इंजीनियर, SDRF, अरगनी शमन और आपात कालिन सेवाएं, BRO और सरकार की अन्य तक्निकी एजनसियां भी काम कर रही है सुरंग बचाओ एक बहुत ही गंभीर और चुनाती पुन प्रियास है जहां भी हमें विशेशग्यों के बारे में जानकारी है, वे विशेशग्य पहुँच गए हैं और सलाह के लिए उपलब्ध हैं उन्होंने कहा कि तीन से चार अंतरास्ट्रे विशेशग्य साइट पर आए हैं फसे हुए श्रमिकों के लिए परियाब जगह है और अंदर रोश्नी की भी विवस्था है इस वक्त वहां पर अलग-अलग एजिंसी हैं एंडी आरेफ है, आईटी बीपी है, आर्मी इंजिनिर्स हैं एस डी आरेफ है यू तरखंड की फायर अन एमेजन्सी सर्विस्जज़ हैं बॉर्डो रोड्स ऑउगनाईजेशन हैं और बेशुमार और टेक्निकल एजिंसीज जो भरत सरकार के साथ मैना रखती हैं वो वहां पर इस वक्त काम कर रही हैं उन्होंने कहा कि हमारे पास 6 इंज के पाइप के रूप में एक जीवन रिखा है जिसके माध्यम से जीवित रहने के लिए राशन उपलब्ध कराए गया है साथी एंडियारफ की दो टीम किसी भी आकस मिक्ता और किसी भी स्थिती से निपटने के लिए साइट पर टैनात हैं अगर किसी स्थिती में उन्हें रेंग का सुरंग में प्रवेश करना है या मदद प्रदान करनी है उसके लिए भी टीम पूरी तरह से तयार है यह एक बड़ी चुनौती का काम है अगर टनल रिस्क्यू टेक्स प्लेस अगरी सीरियस और वरी चैलेंजिंग एफट जो इसके अंदर जाती है इंटनाशनल कंसल्टेशन भी हुआ है यहां तक कि तीन चार कंसल्टन्स जो हैं बाहर से इंटनाशनल एक्सपर्ट वो भी साइट पर आए हैं उन्होंने भी अपनी सलाह वहां पर दी है मुख्यमंत्री पुष्कर सिंग्धामी ने लोक निर्ण विभाग की समिक्षा बैठक की इस दोरान उन्होंने अधिकारियों को निर्देश देते भी कहा कि 30 नौमबर तक सड़कों को पुर्णे रूप से गढ़्धा मुक्त बनाया जाए मुख्यमंत्री ने सचिव लोक निर्ण विभाग और अन्य सरकल अफसरों को सड़कों का स्थलिय निर्ण करने के भी सक्त निर्देश दिये हैं उन्होंने कहा कि 30 समय पर काम नहीं होने और कारे में किसी भी तरह की लापरवाही होने की स्थिति में संबंधित अधिकारियों पर मौके पर ही निलंबन की कारवाई की जाए मुख्यमंत्री ने कहा कि वे कभी भी सड़कों की निर्मान कारियों और पैचबर्ग से संबंधित कारियों का ओचक निरिक्षन कर सकते हैं उन्होंने अधिकारियों को निर्देश दिये कि स्मार्ट सिटी के कारियों और आंतरिक सडक मार्गों के कारियों में भी युद्धस्तर पर कारे किये जाए शहर में सडकों के निर्मान कारे रात्री के समय तेजी से किये जाए मुख्य मुंत्री ने कहा कि दहरादून में Global Investor Summit और आपदा प्रवंदन पर छटी अंतरास्टी कॉंग्रेस दो बड़े आयोजन होने वाले हैं इसके दुरुष्टिकत भी सभी तैयारियां समय पर पूर्ण कर ली जाए ओपरेशन मुक्ती के तहर चल रहे भीक्षा नहीं शिक्षा दे अभियान को लेकर दहरादून पुलिस लाइन में एक आयोजन किया गया कायकर में भीक्षा बृती में लिप्त उन गरी बच्चों ने भी शिरकत की जिनके हाथों में प्रदेश की पुलिस की मदद से कितावे हैं वे अब स्कूल जाते हैं पढ़ते हैं और कुछ बड़ा करने का सपना भी देखते हैं इस अब सब पुलिस पहाने देशक अशुक कुमा ने कहा कि 2017 में इस अभ्यान की शुरुआत की गई थी जिस ने न सिर्फ गरी बच्चों के पढ़ने के सपने को साकार किया है बलकि भीक्षा बृती के साथ ही बाल्शम को रोकने में भी एहम भूमिका निभाई है उन्होंने कहा कि 6 साल में 3,603 बच्चों का स्कूलों में दाखिला कराए गया है इस अभ्यान के तहट स्कूल में प्रवेश लेने वाले बच्चे भी बहत खुश नजर आए उनका कहना है कि बड़े होकर वो भी पुलिस में भरती होंगे और लोगों की सुरक्षा के साथ ही अपने जैसे बच्चों का स्कूल में दाखिला करवाएंगे विक्सित भारत संकल प्यात्रा इंदिनो देहरदून और धमसिंग नगर जिलों के जनजात्यक्षेत्रों के भ्रमन पर है इसी कड़ी में संकल प्यात्रा के रत उधमसिंग नगर के सितार गंज ब्लॉक के ग्राम ध्यानपूर और एच्चता और देहरदून जिले के चकराता की मोहना ग्राम पंचात पहुँचे जिनका ग्रामीनों ने स्वागत किया इस दोरान लोगों को जनकल ल्यानकारी योजनाओं की जानकारी फिदी गई संकल प्यात्रा के दोरान ग्रामीनों ने विक्सित भारत बनाने की शपत ली इस दोरान लोगों को राश्चपती और प्रधार मंत्री का विक्सित भारत को लेकर संबोधन भी सुनाया गया कायरकर में विभने योजनाओं से लाभानवित ग्रामीनों ने सरकार का आभार व्रक्त किया कि अधिए आश्मान कार्ड के तहट बहुत लाब मिला है पिछले एक महीं में पहले विमार हुआ था जिसमें मेरा करेवन एक डेर रफ़ता इलाज चला और आश्मान कार्ड पे चला जिसमें मुझे तही से तीन लाग तक का मुष्क इलाज मिला है अलमोडा के राजकी आदर्ष्ट इंटर कॉलेज हवालबाग में उतराखंट स्टेट काउंसिल फॉर साइंस और टेक्नोलोजी दो दिवसे विज्ञान लोग व्यापी करन कारशाला प्रारंब हो गई है कारशाला में विशय विशिशक्यों ने चात्र शात्राओं को व्य अलेज हवालबाग के प्रधानाचार्य डॉक्टर करपेल नयाल ने कहा कि लोगों में विज्ञान के प्रती जंजाग रुपता पैदा करना और विज्ञानिक सोच विक्सित करना कारशाला का उद्देश्य है उन्होंने कहा कि अपने उद्देश्य को लेकर सफल रहेगी अरिजना निताल के वरिस्ट वग्यानिक डॉक्टर यूगेश चंद जोशी ने कहा कि कारशाला के माध्यम से बच्चों के मांसिक विकास के लिए एक फोरम विक्सित होगा उन्होंने अटल आदर्श लैब में बच्चों के बनाये गये विज्ञानिक उपकरनों और उनके को प्रशीक्षितकर वगयानिक सूच विक्सित करना है जैंतार विज्ञानिक के प्रति जागड़ूता उपन्ने करना और लोगों को विज्ञान से जोड़ना और विज्ञानिक सोच उपन्ने करना ये इसका मुख्य उधेसी है प्रदेश के समाचार उन बस इतना ही चलते चलते मुख्य समाचार एक बार फिर सिल्के आरे टेनल में फसे शमिको का पहली बार सामने आए वीडियो और प्रस्वी पाइपलाइन के जरी टेनल के भी तर पहुंचाएगा एंडोस्कोपी फ्लेक्सी कैमरा सिल्के आरे टेनल में फसे शमिको का जाना हाई रास्ट्रिय आपदा प्रहुंदन प्राधितरन के सबसे लप्टिरन जनरे उसे यर अता हसनायन ने कहा सिल्के आरे टेनल में फसे शमिको को बहर निकाने के लिए रस्की जारी और मुख्यवंची गुष्कसंधामी ने की लोकनमरान वुभा की समिक्षा अधिकारियों को 30 गौंब तक सर्के गढ़्धा मुक्त करने के दिए निर्देश इसी के साथ समचासमाप्त हुए नमस्कार अधिकारियों को 30 गौंब तक सर्के लोकनमरान वुभा की समिक्षा